Hello everyone, welcome to vocational education. आज इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट के इस एपिसोड में हम बात करने वाले हैं cultural method of pest control की। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले जानते हैं कि कल्चरल कंट्रोल क्या है। इसमें हम कुछ प्रैक्टिसेस, कल्चरल प्रैक्टिसेस का इस्तेमाल करते हैं और उनसे हम टेम्परेरीली अपनी फील्ड की कंडीशंस को मैनिपुलेट करते हैं ताकि जो हमारे नाशी जीव हैं हम उनकी पॉपुलेशन को या तो कम्प्लीटली एलिमिनेट कर सकें या फिर उनकी पॉपुलेशन को इतना कम कर सकें कि वो हमारी फील्ड के लिए ज़्यादा हार्मफुल ना हो। तो कल्चरल प्रैक्टिसेस को अच्छे से समझने के लिए हम सबसे पहले जानते हैं कि कौन-कौन सी वो कल्चरल प्रैक्टिसेस हैं जिससे हम हमारे नाशी जीवों से अपनी फसल को बचा सकें। तो सबसे पहला जो हमारा पेस्ट है वो है स्टेम बोरर, जो हमारा नाशी जीव है। स्टेम बोरर एक बहुत ही सीरियस पेस्ट है धान का। तो इससे हम अपने फसल को कैसे बचा सकते हैं, चलिए हम देखते हैं। पर सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि ये जीव किस तरह से हमारी फसल को जो है हानि पहुंचाता है। ये जो तना छेदक कीट है, इसका जो एडल्ट आप अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये सिर्फ एग्स ले करता है, यानी कि अंडे देता है, और इसके बाद जो नुकसान जो स्टेज हम हमारी क्रॉप को पहुंचाती है उस वो है लार्वल स्टेज, मीन्स जो इसके छोटे-छोटे जो सूड़ियाँ निकलती हैं वो नुकसान पहुंचाती हैं। जैसे ही लार्वा निकलते हैं वो नीचे की ओर मूव करते हैं लीफ पे और धीरे-धीरे जो अंदर से टिश्यूज़ को खाना शुरू करते हैं, और जैसे-जैसे वो बढ़ने लगते हैं वो जो उनके नोड है स्टेम की उसकी ओर मूव करते हैं और धीरे से वहाँ पे जो है बोर करते हैं, मीन्स उसमें छेद कर देते हैं, और उसके बाद जो उनकी एडवांस स्टेजेस हैं वो अंदर ही अंदर जो है प्लांट को खाना शुरू कर देती हैं। ये जो पेस्ट है ये paddy की हर एक स्टेज को अफेक्ट करता है, right from the nursery till reproductive phase. अभी आप स्क्रीन पर स्टेम बोरर का एडल्ट देख रहे हैं और जो ये सिल्की मांस आपको दिख रहा है ये इसके एग्स हैं और ये इसका लार्वा है जो अंदर बोर कर रहा है। तो चलिए अभी हम देखते हैं किस तरह से जो ये एडल्ट है ये लीफ के टिप पे एग्स ले करता है और एक उसको सिल्की मा जो मांस है उससे कवर करता है। और जैसे ही आप इनको लीव्स को खोलेंगे इसमें इसके एग्स हैं जो जिससे कि बाद में लार्वे फूटेंगे। तो इसको कंट्रोल करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, ये यंग प्लांट है, हम जो है इसकी प्लांट के टिप्स को जो है रिमूव कर सकते हैं बिफोर ट्रांसप्लांटिंग, यानी कि प्रत्यारोपण से पहले हमें इस तरह से लीफ के टिप्स को जो है रिमूव कर देना है ताकि इसके एग्स को जो है मेन फील्ड में हम जाने से रोक सकें। इसके अलावा हम शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप्स को भी ग्रो कर सकते हैं जिससे हम अवॉइड कर सकते हैं इस पेस्ट की इन्फेस्टेशन हमारी फील्ड में। कोर्स फील्ड सैनिटेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो हमें हमेशा हमारी फील्ड्स को साफ़ रखना चाहिए, उसमें कोई प्लांट रेजिड्यू नहीं होना चाहिए प्रीवियस क्रॉप का।
एंड डीप प्लोइंग एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए। तो ये कुछ प्रिवेंटिव मेजर्स थे हमारे इस पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए। इसके अलावा हम कुछ रेसिस्टेंट वैरायटीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि हम इस पेस्ट के अटैक को अपनी फील्ड में रोक सकें। चलिए अब हम मूव करते हैं हमारे अगले पेस्ट की ओर, जो है लीफ फोल्डर, जिसे हम हिंदी में कहते हैं पत्ती लपेटक कीट। लीफ फोल्डर बहुत ही इम्पॉर्टेंट पेस्ट है धान की फसल का और ये बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है धान को। इससे बहुत ज़्यादा यील्ड में कमी आती है, मींस पैदावार बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, क्योंकि ये पत्ती को लपेट देता है और उसके बाद अंदर ही अंदर उसे जो है खाना शुरू कर देता है। उसका जो ये ग्रीन पार्ट होता है, इन टिश्यूज़ को जो है ये खा जाता है, जिसकी वजह से जो फोटोसिंथेसिस है यानी कि प्रकाश संश्लेषण एक्टिविटीज़ है, वो कम हो जाती है और अल्टीमेटली उसकी वजह से जो पैदावार है फसल की वो बहुत हद तक कम हो जाती है। इस वक्त आप स्क्रीन पर लीफ फोल्डर का एडल्ट देख रहे हैं और नेक्स्ट जो पिक्चर है उसमें इसके एग्स ले किए हुए हैं इसने लीव्स पे। अब आप जो पिक्चर देख रहे हैं ये एक लार्वा है जो कि लीफ को फोल्ड कर रहा है, आप देख सकते हैं इसमें। अब आप एक छोटी सी क्लिप देखिए कि किस तरह से इसका लार्वा लीव्स को फोल्ड कर देता है। एक स्लाइमी सिक्रीशंस जैसे एक सिल्की जैसा कुछ थ्रेड है, इससे ये लीव्स को बांधना शुरू कर देता है, जो कि जो कि इसके लिए एक बहुत ही अच्छा नेस्ट ये बना देता है। और उसके बाद जैसे ही ये पूरी लीफ फोल्ड हो जाती है, ये धीरे धीरे जो है अंदर के जो टिश्यूज़ हैं उनको स्क्रैप करके खाना शुरू कर देता है। जैसे कि हम कह सकते हैं कुरेद कुरेद के जो है इसके ग्रीन पार्ट जो है लीव्स के उसको खाना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से जब हम बाद में फील्ड में एक नज़र मारेंगे तो पूरा जो स्ट्रीक्स हैं, इसकी जो लीव्स हैं ये वाइट दिखना शुरू हो जाती हैं, उस पर वाइट स्ट्रीक्स बनना शुरू हो जाती है लीव्स पे। तो इस तरह की अपीयरेंस हो जाती है और इसकी वजह से बहुत ज़्यादा यील्ड लॉस होता है। जैसे कि मैंने अभी आपको पहले भी बताया कि पैदावार जो है बहुत कम हो जाती है फसल की। इस पेस्ट के इन्फेस्टेशन के बाद लीव्स कुछ इस तरह से नज़र आएगी। इस तरह की वाइट स्ट्रीक्स जो हैं हमारे पौधे पे बन जाती हैं, जिसकी वजह से हमारा यील्ड लॉस होता है। अब हम बात करते हैं कि हम किस तरह से इस पेस्ट को मैनेज कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें ये ध्यान रखना होगा कि जो हम उर्वरक इस्तेमाल कर रहे हैं वो उतने ही हो जितना कि रिक्वायरमेंट है। हमें एक्सेसिव यूज़ ऑफ फर्टिलाइज़र से बचना है, क्योंकि ये इसके ग्रोथ को आगे हेल्प करता है। इसके अलावा जो भी वीड्स हैं हमें उन्हें रिमूव करना है हमारी फील्ड से, क्योंकि ये उसके लिए एक ऑल्टरनेटिव होस्ट का काम करते हैं, जिसकी वजह से इन्हें और ज़्यादा सर्वाइवल के इस पेस्ट के चांसेस बन जाते हैं। इसके अलावा हमें कुछ रेसिस्टेंट वैरायटीज़ का इस्तेमाल करना चाहिए जिन पर इन पेस्ट का अटैक कम होता है।
चलिए अब हम मूव करते हैं हमारे अगले पेस्ट की ओर, जो है brown plant hopper. Brown plant hopper की एडल्ट और यंग दोनों स्टेजेस डैमेजिंग स्टेजेस है और ये प्लांट को नुकसान पहुंचाती है by sucking the sap of the plant. अगर हम सरल भाषा में बात करें तो ये एक चूसक कीट है जो प्लांट के तने से उसका रस चूस लेती है और प्लांट को एकदम सुखा देती है। अगर खेत में बहुत ज़्यादा नमी है, एक अच्छा तापमान है और आपने फील्ड में बहुत ज़्यादा नाइट्रोजनस फर्टिलाइज़र्स डाले हैं, मींस यूरिया का अगर आपने ज़्यादा इस्तेमाल किया है, तो ये सारी कंडीशंस इस कीट को पनपने के लिए मदद करती है। तो हमें यही चीज़ें अवॉइड करनी है ताकि हम इस कीट को कंट्रोल कर सकें। अगर हम प्लांट पे इस कीट के अटैक की बात करें तो ये रिप्रोडक्टिव फेज़ पे प्लांट पे अटैक करता है, मींस एक बूटिंग स्टेज, जिस वक्त पौधे में बालियाँ निकल रही हैं, मींस वो जिसमें धान लगता है, जब वो निकल रही हैं उस वक्त ये प्लांट पे अटैक करता है और ये इसका अटैक से हंड्रेड परसेंट लॉस के चांसेस होते हैं। क्रॉप लॉस हंड्रेड परसेंट हो सकता है अगर इस कीट का का अटैक अगर आपकी फील्ड में होता है। जब इस कीट का अटैक होता है तो आपकी फील्ड कुछ इस तरह से नज़र आती है जैसा आप पिक्चर्स में देख रहे हैं। बिल्कुल बड़े-बड़े पैचेस नज़र आएंगे ब्राउन कलर के, ऐसा लगता है कि फील्ड पूरी झुलस गई है। इस सिचुएशन को हम बोलते हैं हॉपर बर्न। और अगर हम बात करते हैं इस कीट के मैनेजमेंट की, तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि ये प्लांट के किस भाग पे अटैक करता है। ये जो कीट है प्लांट में एकदम बेस पे होता है, प्लांट की वाटर लाइन के जस्ट ऊपर अटैक करता है। ये बहुत ही छोटे-छोटे कीट होते हैं, तो हमें एक चीज़ का बहुत विशेष ध्यान रखना चाहिए कि हमें जो प्लांट की स्पेसिंग है वो बढ़ानी चाहिए। हमें प्लांट्स को एकदम क्लोज़ क्लोज़ नहीं लगाना चाहिए। डेंसिटी जो है, घनत्व जो है वो बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए प्लांट्स के बीच, क्योंकि उसमें हवा पास होना बहुत ज़रूरी है। और अगर अच्छी एरिएशन है तो इस कीट को हम पनपने से रोक सकते हैं, क्योंकि अगर हमने क्लोज स्पेसिंग कर दी है तो एक इसके लिए एक ऐसा एनवायरनमेंट तैयार हो जाता है जो कि इसको पनपने में मदद करता है और हमें इसी चीज़ को अवॉइड करना है। इसके अलावा हमें मॉइस्चर जो कंडीशंस हैं वो उसमें नहीं ज़्यादा पनपने देनी है, तो हमें हमेशा ऑल्टरनेट ड्राइंग और वेटिंग रखना है फील्ड में। हमें ज़्यादा टाइम तक पानी को स्टेगनेंट नहीं होने देना है, वाटर लॉक्ड कंडीशन नहीं हमें क्रिएट करनी है लंबे समय तक के लिए। और हमें जो हमारे नाइट्रोजनस फर्टिलाइज़र्स हैं, मतलब जो उर्वरक हैं जिसमें नाइट्रोजन की मात्रा ज़्यादा होती है, उन्हें भी हमें बहुत अच्छे से इस्तेमाल करना है। एकदम हाई डोज हमें उसका नहीं इस्तेमाल करना है। और इसके अलावा हम कुछ रेसिस्टेंट वैरायटीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं, मींस प्रतिरोधी किस्में हम लगा सकते हैं जिस पे इनका अटैक जो है कम हो। तो ये सारी चीज़ें हैं जिससे हम इस कीट के इन्फेस्टेशन को प्रिवेंट कर सकते हैं।
तो अब हम बात करते हैं कुछ और कल्चरल प्रैक्टिसेस की, जिन्हें इस्तेमाल करके हम बहुत सारे पेस्ट को अपने फील्ड में पनपने से प्रिवेंट कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो बात है टिलेज की, जिसे हम प्लोइंग भी बोलते हैं और अगर हम हिंदी में बात करें तो इसे हम जुताई कहते हैं। प्लोइंग की मदद से हम सॉइल की लेयर्स को उलट पलट करते हैं और इसकी वजह से मिट्टी में जो बहुत सारे पेस्ट हैं जो रेस्ट कर रहे होते हैं, जो विंगलेस होते हैं मेनली, उनको हम प्लोइंग की मदद से एक्सपोज कर देते हैं और हम इन पेस्ट को अपने खेत में आने से फिर प्रिवेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट कल्चरल प्रैक्टिस है फील्ड सैनिटेशन। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है हर तरह के पेस्ट से बचने के लिए। फील्ड सैनिटेशन का मतलब है कि हमारी जो खेत में अगर कोई प्रीवियस क्रॉप रह गई है तो हमें पूरी तरह से उसे नष्ट कर देना चाहिए, निकाल देना चाहिए, ताकि अगर कोई कीट का प्रभाव या पिथा तो वो हमारी दूसरी क्रॉप को ना अफेक्ट करे। हमें हमारी फील्ड को वीड्स से भी बचा के रखना चाहिए। टाइम टाइम पर वीडिंग करते रहना चाहिए हमारे फील्ड्स में, क्योंकि वीड्स भी बहुत सारे पेस्ट का गढ़ होते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस है क्रॉप रोटेशन, यानी कि फसल चक्रीकरण। ये बहुत ही ज़रूरी है और बहुत ही इम्पोर्टेंट भी है। हमें एक ही तरह की फसल अपने एक ही के खेत में बार बार लगाने से बचना चाहिए, क्योंकि इससे क्या होता है, एक तो जो न्यूट्रिएंट्स हैं, पोषक तत्व हैं, वो हमारी फील्ड में कम होने लगते हैं और दूसरा कीटों का प्रभाव बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है।
नेक्स्ट जो कल्चरल प्रैक्टिस है वो है अल्ट्रेशन ऑफ क्रॉपिंग और प्लांटिंग टाइम। हमें इस चीज़ का ध्यान देना चाहिए कि अगर कोई पर्टिकुलर सीज़न है, कोई पर्टिकुलर टाइम है और उस टाइम में किसी इंसेक्ट पेस्ट का इन्फेस्टेशन बहुत ज़्यादा है उस एरिया में, तो हमें उस समय प्लांटिंग या सोइंग करने से बचना चाहिए। तो ये कुछ कल्चरल प्रैक्टिसेस थी जिसे इस्तेमाल करके, जिन्हें यूज़ करके हम इंसेक्ट पेस्ट को अवॉइड कर सकते हैं, प्रिवेंट कर सकते हैं। So I hope this video was informative and useful for you. Thank you so much इस वीडियो में बने रहने के लिए। And if you really like the video, please video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए and subscribe the channel. Thank you.